सेकेंड कार्ड जो था आ, वो था magician का कार्ड। अब इसमें अगर आप पिक्चर देखेंगे तो एक जादूगर तरीके का है जिसका एक हाथ में वॉन्ड है जो ऊपर आसमान की तरफ पॉइंट आउट कर रहा है। इसके अगर आप सिर पे देखेंगे तो सिर के ऊपर इन्फिनिटी सिंबल बना है। ये जो सिंबल है, this is the symbol of infinity. इसकी दूसरी उंगली जमीन की तरफ पॉइंट आउट कर रही है। जैसा कि मैंने आपको फ्लावर्स के बारे में बताया था, यहाँ पे हमें रोजेस दिख रहे हैं लेकिन रेड दिख रहे हैं। जहां कहीं भी रेड रोजेस आएंगे हम उसे अपने डिजायर्स से एसोसिएट करते हैं। और लिलीज दिख रही हैं व्हाइट कलर की, तो यानी कि प्योर थॉट्स हैं। कार्ड पे आप नंबर देखेंगे, this is number one. फिर यहाँ पे आपको चार एलिमेंट्स दिखेंगे रखे हुए टेबल पे। पहला एलिमेंट एक स्वॉर्ड है। स्वॉर्ड यानी कि आपके thoughts, air element. Second is this coin, pentacle बोलते हैं इसे tarot लैंग्वेज में, सिक्का है या डिस्क मान लीजिए इसे, तो ये सारे मटीरियलिस्टिक चीजों से रिलेटेड है। It is related to the earth element, क्योंकि मटीरियलिस्टिक चीजें पृथ्वी से जुड़ी हुई रहती हैं, हमारे जन्म से ही इनकी डिमांड शुरू हो जाती है। So this is more related to earth element. ये जो आप कप देख रहे हैं, cup is related to water element, जो कि हमारे इमोशंस को सिग्निफाई करता है। और ये जो आप स्टिक देख रहे हैं जिसमें छोटी छोटी लीव्स बाहर आ रही हैं, तो ये इसे वॉन्ड बोलते हैं। Wand is related to fire element. अब जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि हम इन कार्ड्स को फूल की कहानी के जरिए समझेंगे, तो फूल अपनी जर्नी शुरू करता है और वो कहीं आराम करना चाहता है, जहां पे वो magician से मिलता है। magician काफी स्किलफुल है, कॉन्फिडेंट है और इन्फिनिटी सिंबल बना है उसके सिर पे। फूल ये सब देख के एकदम इन्फ्लुएंस में आ जाता है। He is so mesmerised कि जो पोटली वो अपनी डंडी पे कैरी कर रहा था, वो पोटली वो magician को दे देता है। तो magician अपना हाथ एक ऊपर की तरफ उठाता है और फिंगर नीचे, जैसे अभी आपने पिक्चर में देखा, तो वो फूल के लिए एक फ्यूचर क्रिएट कर रहा है। इस बंडल में क्या था, इस पोटली में क्या था जो फूल के पास थी? इसमें वॉन्ड थी, जो कि स्पिरिचुअलिटी और एम्बिशन से रिलेटेड है। कप जो कि प्यार और इमोशंस को सिग्निफाई कर रहा है। Pentacle is related with money.
तो and sword is related with air element. अब इसमें इंटरप्रिटेशन जब आप करेंगे तो ये कार्ड जिसके लिए भी आता है वो क्वेरेंट आपका काफी स्किलफुल है, उसके अंदर बहुत सारी प्रतिभा छुपी हुई है। वो किसी ना किसी क्रिएटिव फील्ड से रिलेटेड हो सकता है या वो डॉक्टर हो सकता है, साइंटिस्ट, रिसर्च वर्क से related, media, press, communication skills उसके अच्छे होंगे। अब इस पिक्चर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी देखने लायक, वो थी कि इस पिक्चर में अगर आप देखेंगे, इसकी बेल्ट को ध्यान से देखिए तो ये सांप है जिस जो अपनी पूंछ को खुद ही खा रहा है। ये सिंबल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ये भी बताती है कि इस इंसान को, इस क्वेरेंट को पेट से संबंधित कोई समस्या हो सकती है। अब व्हाइट लिलीज प्योर थॉट्स को रिप्रेजेंट करते हैं और रेड रोजेस डिजायर्स को। येलो कलर स्पिरिचुअल ग्रोथ को दिखाता है और रेड कलर जीत को दर्शाता है। फिर कार्ड जब ये आता है तो हम मानते हैं कि ये एक्शन लेने का समय है, एक्शन ओरिएंटेड टाइम है। It is a time for creativity, time for skill, talent. और ऐसा जो इंसान है वो बहुत सारी डायनेमिक एनर्जी से भरा हुआ है। उसके पास कभी आइडियाज की कमी नहीं होगी, ना पैसों की कमी होगी। उसके पास स्ट्रॉन्ग will power है और उसके पास गिफ्ट भी है which has been given by the divine sources. अब अगर इस कार्ड को आप रीड करते हैं किसी के काम के लिए तो काम में सक्सेस मिलेगा। रिलेशनशिप के लिए तो किसी ऐसे इंसान से मिलेंगे और वो भी अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस में, क्योंकि फूल भी मैजिशियन से बहुत अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस में मिला, कोई भी प्लान्ड मीटिंग नहीं थी। हेल्थ से रिलेटेड डाइटरी प्लान कुछ आपको देखना पड़ेगा क्योंकि change in dietary plan would help, क्योंकि हम एब्डोमिनल इश्यूज देख पा रहे थे कार्ड के जरिए। So we need to check our diet कि हम क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं। ट्रैवल से रिलेटेड, हाँ ट्रैवल दिख रहा है लेकिन अनयूजुअल, कुछ प्लान्ड नहीं है। अब अगर यही कार्ड उल्टा आ जाता है, अपसाइड डाउन आता है, तो ऐसे इंसान को हम ट्रस्टवर्दी नहीं मानते। ऐसा इंसान कोई ट्रिक्स्टर हो सकता है, चालबाज, डिसीव कर सकता है आपको और नेगेटिव फोर्सेस ब्लॉक कर सकते हैं आपका रास्ता।
फिर अगर इसको हम उल्टा लटका देंगे तो ब्रीदिंग इश्यूज हो जाएंगे। हम खुद भी अगर उल्टे होने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं, तो हेल्थ वाइज ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी, कहीं ना कहीं लंग्स में प्रॉब्लम देखने को मिलेगी अगर ये कार्ड उल्टा आता है तो। ऐसे टाइम पे देखिए, अपराइट कार्ड में गाइडलाइंस की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत पॉजिटिव कार्ड है, लेकिन अगर कार्ड उल्टा आता है, रिवर्स्ड आता है, तो ऐसे में आप अपने क्वेरेंट को गाइड करेंगे कि किसी पर भी एकदम विश्वास ना करें, स्पेशली किसी पार्टनरशिप से रिलेटेड तो बिल्कुल भी नहीं। तो थोड़ा समय लें, जांच परख लें, तब विश्वास करें। Then